रोल।
मुंबई ट्रैफिक पुलिस ने मुंबई में हर जगह सीसीटीवी कैमरे लगाए हैं। वो सिर्फ इसलिए कि लोग जो कानून का या यातायात के नियमों का उल्लंघन करते हैं और कई लोग ऐसे होते हैं जो सिग्नल तोड़कर या जंप करके भाग भी जाते हैं और पुलिस उन्हें पकड़ नहीं पाती। इस बात को मद्देनज़र रखते हुए पूरी मुंबई में सीसीटीवी कैमरे इंस्टॉल किए गए हैं और इस कैमरा इंस्टॉल किए जाने के बाद से जो ट्रैफिक का जो जुर्माना वसूल करने का जो रेशो है उसमें काफ़ी ज़्यादा इजाफा हुआ है। लेकिन इस कैमरे लग जाने के बाद, सीसीटीवी कैमरे लग जाने के बाद क्या वाकई सही लोगों से ये फ़ाइन या ये जुर्माना जो वसूल किया जाता है, क्या वाकई सही लोगों से वसूल किया जाता है, ये एक सवाल है। एक मामला हुआ है कुछ दिन पहले ही, एक शख्स ने जो है अपने मोबाइल में जो ट्रैफिक, मुंबई ट्रैफिक पुलिस का जो ऐप है वो इंस्टॉल किया और उसने ट्राई करने के लिए अपनी गाड़ी का जैसे ही नंबर उसमें पोस्ट किया, सर्च किया तो पता चला कि उसकी गाड़ी पे दो सौ रुपये का जुर्माना है। चूँकि जब सबूत के तौर पर ट्रैफिक के ऐप में उसने देखा तो उसकी गाड़ी का नंबर था और जब उसने सबूत के तौर पे वो फ़ोटो देखे जो ट्रैफिक पुलिस ने उस ऐप पे पोस्ट किया था ताकि आप देख सकते हैं, जैसे ही उसने अपने फ़ोटो फ़ोटो देखी तो उसको हैरानी इस बात की हुई कि गाड़ी का नंबर तो उसकी गाड़ी का है, लेकिन जो फ़ोटो में गाड़ी दिखाई दी, दे रही है वो गाड़ी उसकी नहीं बल्कि किसी और की है। जब उस गाड़ी का नंबर उस शख्स ने काफ़ी क्लोज करके जूम करके देखा तो पता चला कि जो ट्रैफिक पुलिस ने जिस गाड़ी का पे चार्ज मार जो फ़ाइन वसूली है, जो जुर्माना वसूला है दो सौ रुपये का और उसकी जो फ़ोटो भेजी है, उस गाड़ी का आखिरी का जो चार डिजिट का नंबर है वो नंबर इस शख्स की गाड़ी से जो है गाड़ी के लास्ट के चार डिजिट नंबर मैच करते हैं और पहले के जो सीसीटीवी में जो गाड़ी दिखाई दे रही है उसमें पहले के जो M S zero one two three या जो भी रहता है वो नहीं दिखाई दे रहा है। तो इस बात को देखते हुए आखिरी के जो चार डिजिट है ट्रैफिक पुलिस ने उसको देखा और उसके साथ अंदाज के तहत अपने से उसमें कुछ और जो ट्रैफिक नंबर है जो है उसको इंक्लूड करके दूसरे शख्स के जो जुर्माना वसूल किया वो दूसरे शख्स के पास जो है जुर्माना भरने के लिए वो भेज दिया, जबकि जो शख्स असल में जो कसूरवार है जिसकी सीसीटीवी में बाइक दिखाई दे रही है उस तक जो है वो जुर्मा जुर्माने की जो रसीद है वो उस तक नहीं पहुंच पाई, जबकि यही जो दंड है, आर्थिक दंड है, जो जुर्माना है, ये दूसरे शख्स के पास पहुंच रहा है और जो दूसरे शख्स के पास जो जो बाइक है वो बाइक करिश्मा है, जबकि इसमें दिखने वाली वो बाइक कोई और है और कोई और रंग की है। इस बात को देखते हुए जो शिकायत करता है नागपाड़ा के रहने वाले मोहम्मद उमर अंसारी हैं, उन्होंने इस बात को लेकर ट्रैफिक पुलिस में जाकर इंक्वायरी की तो पता चला कि आप पहले इस बारे में मेल करें फिर उसके बाद देखा जाएगा। लेकिन सवाल यहाँ पे ये उठता है कि मुंबई में सीसीटीवी कैमरे इंस्टॉल हो गए हैं, ट्रैफिक पुलिसकर्मियों की तादाद ज़्यादा हो गई है, कैमरे में क्या अभी भी स्पष्ट अगर नहीं दिखता दिखाई देता कोई भी नंबर तो ट्रैफिक पुलिस मुख्यालय में जो बैठने वाले कैमरे पे जो मॉनिटरिंग करने वाले लोग हैं, जो ट्रैफिक इंचार्ज या जो जो उस दौरान जो मॉनिटरिंग करके नंबर को फाइंड आउट करते हैं और उसके बाद जो गलती करता है उसको वो फाइन मारते हैं, तो क्या वहाँ पे जो मॉनिटरिंग करने वाले लोग बैठे हैं, क्या उन्हें अगर सीसीटीवी कैमरे में क्लियर कायदे का साफ नहीं दिखाई दे रहा है तो क्या वो साफ नहीं देख पा रहे हैं? अगर वो साफ नहीं देख पा रहे हैं तो इस तरह से अंदाज के मुताबिक किसी की गाड़ी का नंबर हो, गाड़ी किसी की किसी किसी भी गाड़ी के ज़रिए जो गुनाह होता है, जो ऑफेंस होता है, जो ट्रैफिक के नियम का पालन नहीं होता है किसी दूसरे की गाड़ी का, और सज़ा कोई दूसरे की गाड़ी गाड़ी का नंबर देखकर जो है उसको फ़ाइन भरने के लिए भेज दिया जाता है, तो ये कहाँ तक दुरुस्त है? इस इस बात को देखते हुए जॉइंट सीपी जो ट्रैफिक है उनसे बात करने की कोशिश की गई, लेकिन उन्होंने इस, इस बारे में किसी भी तरह का कोई जवाब नहीं दिया। मुंबई से Bombay Leaks के लिए शाहिद अंसारी।